नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Horticulture Encyclopedia में और मैं Pawan Saini आज चर्चा करेंगे pollination पे, परागण पे। परागण पे क्यों चर्चा करेंगे? क्योंकि आने वाले समय में हाइब्रिडाइजेशन करके दिखाएंगे। हमने आपको बताया है कि ये चीज़ कैसे करते हैं, तो उससे पहले हमें सीखना होगा कि pollination क्या होता है और परागण या pollination उससे क्या फ़ायदे हैं, किस तरीके से होता है, उसको समझना होगा, तभी हम हाइब्रिडाइजेशन को समझ पाएंगे। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे सामने एक लौकी, गोल वाली लौकी जो है उसकी बेल है और सबसे अच्छा तरीका आपको समझाने का इस बेल के अलावा दूसरे पे नहीं हो सकता। देसी तरीके से, साइंटिफिक तरीके से समझाएंगे तो बहुत समय लगेगा और आपको शायद समझ में भी ना आ पाए। हम आपको बिल्कुल देसी तरीके से समझाएंगे। तो दोस्तों pollination जो होता है आप सभी को पता है, कीट पतंगों द्वारा, मधुमक्खी जो होती है उनके द्वारा, हवा के द्वारा और बारिश के द्वारा होता है। परंतु जब हम हाइब्रिडाइजेशन करते हैं तो हमें हैंड pollination कर, करना पड़ता है। हैंड pollination का मतलब कि हमको हाथ के माध्यम से परागण की क्रिया जो होती है उसको कराना पड़ता है। तो वो कैसे होता है उससे समझने के लिए आप समझिए कि pollination में किन फूल के किन किन भागों का उपयोग होता है और ये प्रक्रिया कैसे होती है। तो दोस्तों देखिए, आप इस फ्लावर को ध्यान से देखिए। ये फ्लावर जो है ये फीमेल फ्लावर है लौकी का, और लौकी के पौधे पे मेल फ्लावर जो है वो अलग आता है। मेल फ्लावर कौन सा होता है दोस्तों? मेल फ्लावर कुछ इस टाइप का होता है। देखिए दोस्तों, आप पहचान सकते हैं मेल में, मेल में जो है वो पॉलन्स होते हैं, अंदर परागकण होते हैं, और फीमेल जो है उसमें ओवेरी होती है। जो नीचे आप देख रहे हैं ये अंडाशय है। यही pollination की प्रक्रिया होने के बाद फल में कम, कन्वर्ट हो जाता है, तब्दील हो जाता है। तो दोस्तों अब हम आपको pollination करके बताएंगे कि कैसे करते हैं। तो दोस्तों कुछ बातों का ध्यान रखना आपको, जैसे कि ये लौकी का फूल है। लौकी का फूल जो है वो शाम को खिलता है। हर फूल का खिलने का समय अलग-अलग होता है और लौकी का फूल शाम को खिलता है। दोस्तों खिलने से पहले अगर आप हैंड pollination कर रहे हैं तो खिलने से पहले आप ध्यान रखिए कि इसको कोई और इन्फेक्टेड ना कर पाए। देखिए हमने अभी लगभग छः बजे हुए हैं शाम के, और उससे पहले हमने इसको खुद से हाथों से खोल दिया है। अब हम एक दूसरा फूल लेके आएंगे। हम गोल लौकी का फूल नहीं लेंगे, हम लेंगे लंबी लौकी का। आपको बताने के लिए कि हाइब्रिडाइजेशन कैसे होता है, संकरीकरण, सिर्फ ये एक आपको बताने के लिए है कि किस प्रकार से करते हैं। तो दोस्तों मैंने लिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये लंबी लौकी है।
लंबी लौकी है, बारिश की वजह से थोड़ी सी बेकार हो गई है, परंतु हमें इसमें से फ्लावर चाहिए, मेल फ्लावर। आप देख सकते हैं मैंने एक मेल फ्लावर लिया है, काफ़ी खूबसूरत, और ये खिला नहीं है। हमको ऐसी ही स्टेज का फ्लावर चाहिए जो खिलाना हो। दोस्तों अब हमारे पास दो फूल हैं, एक मेल है और एक फीमेल है। आप दोनों में अंतर समझ सकते हैं, परंतु कुछ फ्लावर ऐसे होते हैं जो फूल के, अपने फूल के अंदर ही मेल और फीमेल रखते हैं। तो दोस्तों जैसे कि अमरूद है और हमारे फ्रूट प्लांट हैं, ज़्यादातर वो सभी मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर एक ही में होते हैं। वेजिटेबल में भी होता है, पर कुकुरबिटेसी जितनी फैमिलियाँ हैं उनमें मेल फीमेल अलग होता है। तो दोस्तों अब कैसे करना है इसको हमें, आप फीमेल फ्लावर देखिए, नीचे वाला जो पार्ट है ये वाला, ये ओवेरी है और ये ऊपर आप देख रहे हैं ये स्टेगमा है। अब हमें पॉलन्स लेने, पॉलन्स कहाँ मिलेंगे हमको दोस्तों? पॉलन्स मिलेंगे हमको मेल फ्लावर के अंदर। हमें ये ओपन करना होगा। हमने मेल फ्लावर को भी ओपन कर दिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि पॉलन्स क्या होते हैं और कैसे होते हैं। दोस्तों अगर आप देख सकते हो ध्यान से कि मैंने अपनी फिंगर पे कुछ पाउडर जैसी चीज़ लगी हुई है, यही पॉलन्स हैं और यही हमको अपने फीमेल फ्लावर जो है उसके स्टेगमा पर इनको हाथ से या फिर सावधानी से जो ऊपर का भाग है इसको टच करना है ताकि परागण की क्रिया पूर्ण हो जाए। दोस्तों देखिए हमने जो पॉलन्स हैं वो स्टेगमा के ऊपर गिरा दिए हैं और कुछ और गिरा देते हैं। वैसे तो एक या दो ही ज़रूरत होती है, परंतु हम कंफर्म करने के लिए कुछ और गिरा देते हैं। आप देख सकते हो ध्यान से हमारा जो फीमेल फ्लावर का जो पार्ट है स्टेगमा, उसके ऊपर वाइट पाउडर जैसी फॉर्म चिपक गई है, यानी इसमें पॉलन्स चिपक गए हैं। अब हम इसका रिजल्ट आपको आने वाले समय में दिखाएंगे। ये गोल लौकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत गोल लौकी है और हमने इसमें मेल, मेल के तौर पे लंबी लौकी को मिलाया है। तो देखते हैं कि कैसी लौकी बनती है। कम से कम आठ दिन लगेंगे। आप सभी को पता होगा फूल खिलने से और परिपक्व होने पर लगभग आठ दिन लगते हैं लौकी को। और ये इस प्रकार से आप pollination कर सकते हैं। जो फ्लावर प्लांट फीमेल और मेल एक ही फूल में होते हैं उनको पोलन कैसे करते हैं या pollination कैसे करते हैं दोस्तों, उनको बड़ी ही सावधानी से खिलने से पहले लगभग आठ से दस घंटे पहले उनको कैप कर दिया जाता है, एंथर को हटा दिया जाता है और जो हमारा स्टेगमा है उसके ऊपर कागज़ से या पॉलीथीन से अच्छे से कवर कर दिया जाता है ताकि सुबह अर्ली मॉर्निंग कोई भी भंवरा या फिर मधुमक्खी उसे इन्फेक्टेड ना कर पाए। तब सुबह हम दूसरे फूल से यानी दूसरी वैरायटी के फूल से पॉलन लेकर अपने जो कवर किया रात को फीमेल फ्लावर उसके ऊपर एंथर गिरा देते हैं, पॉलन्स गिरा देते हैं, जिससे हाइब्रिडाइजेशन हो जाता है, यानी दो अलग वैरायटियों का क्रॉस हो जाता है। तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? हम जल्दी ही आपको हाइब्रिडाइजेशन के ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाकर दिखाएंगे जो कि अमरूद के ऊपर होगा। तो धन्यवाद दोस्तों।